हलो फ्रेंस गुड इवनिंग मैं हूँ एमजे और आज है संडे और यह है अपनी संडे अपडेट की वीडियो तो जैसे की देख रहे हो फ्रेंस अभी मेरे गार्डन में बहुत सारा काम आज मैंने किया है बहुत सारे प्लांट्स को मैंने थोड़ी थोड़ी प्रूनिंग भ जैसे ही फ्रेंस हमारे अभी मौन्सून थोड़ी अपनी बादल बिखर गए है तो डाइरेक संडाइट हमारे जो दूपेर की आती है वो मेरे सारे इंडोर प्लांट्स के उपर गिरती है जिसकी वज़े से मेरे इंडोर प्लांट्स शायद खराब हो सकते है इसलिए फ्रें वेली है, कनेर है और लेंटेना है, इन सभी प्रांट्स को अच्छी कासी सनलाइट मिल सकेगी, तो ये ग्रीन नेट लगाने के लिए फ्रेंज मैंने थोड़ा सा नैटिंग का काम भी मुझे ओपन करना पड़ा था, तो नेट ओपन करने टाइम, तो फ्रेंज ये जो नेट ओपन करने टाइम मैंने थोड़ा मॉर्निंग लोरी उपर से प्रून कर लिया, अब फिर से फ्रेंज ये morning glory नेट के उपर में लगाऊंगा यानि कि थोड़ी और इसकी size थोड़ी लंबी हो जाएगी उसके बाद फ्रेंज मैं इसको फिर से creep करने के लिए रख लूँगा और दोनों साइट फ्रेंज मैंने netting कर ली है वहाँ पे भी की है और यहाँ पे भी क तो लंबा हो जाने की वज़े से फ्रेंज मैंने इसकी उपर बहुत ही अच्छी प्रूनिंग कर ली इसकी जो size ग्रोथ है थोड़ी मैंने कम कर ली है और जो मेरे elephant ears के जो अच्छी प्रूनिंग कर ली है और जो नीचे से इसकी ग्रोथ हो रही थी वह सारी ग्रोथ फ्रेंज मैंने कट कर ली है क्योंकि नीचे से यह प्लांट बहुत ही ज्यादा बुशी हो रहा था तो नीचे वाला ग्रोथ एरिया मैंने थोड़ा सा कम कर लिया है ताकि sunlight सके तो sunlight soil के ऊपर जाना बहुत ही जरूरी है और दूसरी चीज़ फ्रेंज यह जितने भी यह देख रहे है विंकाज जो विंकाज की ग्रोथ अभी ठीक तरीके से नहीं चल पाती थी वह मैंने विंकाज थोड़े प्रून कर लिये विंकाज अभी फिर से रीकवर होना स्ट स्टार्ट हो जाएगा तो अलमोस 15-20 दिन के बाद यह विंकाज भी हमारे रेगुलरली ग्रो करना स्टार्ट कर लेंगे और बाकी कुछ काम मेरा पेंडिंग हो गया है यह बार बाकी काम में यह है फ्रेंस जैसे कि यह जो मिर्शी का पौधा देख रहा है मुझे यह ग्रो कोई भी प्लांट के अंदर फर्टिलाइस भी नहीं किया है तो कल मैं धीरे धीरे करके एक एक दिन के अंतर में मैं सारे प्लांट को फर्टिलाइस करना स्टार्ट कर लूँगा यह मेरा बहुत ही खूबशूरत हाई बिसकस अभी खिला हुआ है और यह जो रात रानी है फ् आज़ प्लांट की ग्रोध बहुत ही जबर जस बढ़ गई हैं तो जो भी पुलांट की ग्रॉध फ्रेंज नीचे से बढ़ी हुई थी तो वहों प्रूनिग ने कर ली हैं長 और गार्डन पूरा बिखरा हुआ है तो अभी तो सफाई नहीं हो सकती क्योंकि शाम हो गई है ज्यादा अभी में काम नहीं कर पाऊंगा तो थोड़ा गार्डन को भी मुझे क्लीन करना है और यहां पे देख रहे हैं यहां पे गलेडियस का एक प्लावरिंग स्टिक इसके है बहुत ही अच्ही ग्रोध चल रही है यह लेंटेणा के उपर जो यहलो लेंटेणा है अधे अधे यरोजिस सब निकाल दिये हैं। अब यह जो एक Past Size रूजिस के ऊपर या सिर्फ पेनल है तो इसको मैंने अब भी तक सार्रून नहीं किया है तो कल शुबह इनल उपर से सारे मंने रोजिस ठूट दूझा बहुजा है। दो थीन चार पांच छे साथ आट नो दस ग्यारा बारा बारा flowers एक ही प्लांट के उप्र निकले हुए है यह जो प्लांट है फ्रैंज इसके उपर मैंने कल प्रूनिंग कर ली थी यानि की रोजिस सारे कट कर लिए हैं यह प्लांट के उपर भी फ्रैंज लेकिन दूसरे दो न्यू रोजी इसके उपर लग गए है और ये हमारा ग्लैडीडर रोज का प्लांट इसके उपर भी बहुत ही खुबसुरत एक रोज निकला हुआ है और ये वाला जो रोज यहाँ से इसकी स्टिक टोटली तूड गई थी तो अब इसमें ज्यादा टेंश नहीं करेगी तो कभी-कबार वह ऐसा एरिया जहाँ पे वह ज्यादा तर आती जाती रहती है ज्यादा तर वह अपना टाइम बिता दी तो वहाँ पे अगर हम जो भी प्लांट रखेंगे तो वह प्लांट को डिस्टरब करेगी तो इसलिए मुझे लग रहा है कि शायद मैं झूप से मैंने यहाँ सिफ्ट किये उसके बाद गिलेरियोँ हमेशा से मेरे प्लांट को डिस्टरब किया है जैसे की देख रहा है यहां से जितनी भी इसकी ब्रांची इसे वह सारी कूरेत ली है जिसकी वज़्ज़े से ब्लांट को तकलिफ हो सकती है यहाँ पे देखिए तो यह सब आज मैंने अपने गार्डन में किया है, थोड़ी प्रूनिंग वगेरे की है, अब सफाई का काम बाकी है, और मैं अपने टोरेनिया आपके साथ चेयर कर लेता हूँ, जैसे की देख रहा है, गिलेरियों ने टोरेनिया यहाँ से सारे काट लिये थे, तो मैंने इसक पर इसकी प्रूनिंग कर ली, और फ्रेंड्स में नाया प्लांट गार्डन में लाया हूँ, वो है टैंगल हाट प्लांट फ्रेंड्स, तो यह नरसरी में मिल रहा था, तो मैं आपको दिखा देता हूँ, तो एक चीज फ्रेंड्स मुझे बहुत ही अजीब लगती है, यह टैंगल हाट प्लांट के लिए जो इन्होंने सॉाइल मिक्स बनाई है, वो बहुत ही बेकार सॉाइल मिक्स है, यानि की यह टोटली चिकनी मिटी हूँ हार्ड सॉाइल है, जबकि टैंगल हाट प्लांट को एक सैंडी सॉाइल की ज़रूरत होती है, तो मुझे यह चीज की आज तक समझ नहीं पड़ती कि यह जो नर्सरी वाल है क्यों ऐसी चीजे करते हैं शायद उनको पता नहीं है यह जो जान बुछ के ऐसी चीजे करते हैं यह देख लीजिए फ्रेंज बहुत ही हार्ट सॉयल है इसकी और जब भी इसके अंदर वाटरिंग हम करते हैं तो बहुत को मुझे चेंज करना होगा तो उसके ऊपर भी वीडियो बहुत ही जल्दी आपको यह वीट में मिल जाएगी कैसे हम यह टेंगल हट प्लांट को सॉयल चेंज कर सकते हैं इसको कैसी सॉयल प्रवाइड करनी है तो वो सारी चीजे मैं आपके साथ शेयर करूंगा तो यह थो आपके सब्सक्राइड करना अपके साथ करना है तो बहुत सारी ब्रांच इसको में फर्टिलाइज करना स्टार्ट कर लोंगा तो बहुत इजी गोइंग प्लांट होते हैं ज्यादा इसमें प्रॉबलम वाली बात नहीं होती यह इसके अंदर सिर्व एक इसज़ने ही बहु चीज का ध्यान देना होता है वह वाटरिंग अगर आप इसकी सॉल को थोड़ी सैंडी सॉल रखेंगे तो बाद में आडेनियम आपके आप बहुत ही अच्छे चल सकते हैं तो यह कुछ आज मैंने चेंजिस किये हैं मेरे गार्डन में और यह मेरी संडे अप्डेट की वीडियो क्योंकि अभी शाम का वक्त है तो मुझे लगा किसायद मै अज शॉल बोरह दिन मुझे ये सब काम करने में ही लग गया था अकेले मैंने किया है दो नेटिंग का काम है वो भी खुद मैंने अकेले किया है और ये जो क्रीपर के लिए जो नेट मैंने लगाई है वो भी मैंने अकेले की है तो इसलिए मुझे पूरा पूरा दिन लग जाता है ये सारे काम करने में सुभे फ्रेंज मैंने वाटरिंग वगेरे की तो कल फ्रेंज मुझे फर्टिलाइ मैं थोड़ा सा वथ लग सकता है, क्योंकि मैं हमेशा थोड़ा बीजी चलता हूँ अभी, तो इसलिए मुझे थोड़ा सा टाइम लग जाता है, लेकिन मैं आपको reply जरूर देता हूँ, दो दिन या तो तीन दिन के बाद भी reply देता हूँ, क्योंकि सारे message इस उपर रहते है जिसकी वज़े से मुझे idea आ जाती है कि हमने आगे क्या बात की थी तो इसलिए Instagram पे आप मुझे message करेंगे तो better रहेगा फिर भी किसी भी type का confusion हो friends आप मुझे हमेशा message कर सकते हैं मैं आपको reply दूँगा तिल दन के लिए तक क्यों एपको दो दो खाए थाए तक क्योंच एपको आपको आपको एपको टार्च करेंगे